Hello everyone, welcome back to my channel. तो जी आज के वीडियो में हम लोग सीखेंगे हैवी Breast size के सूट की कटिंग करना, जिसकी भी ब्रेस्ट 40 प्लस है, 40, 42, 44, 48 जितनी भी है। अगर आप लोग 40 प्लस है तो इस तरीके से अगर आप लोग सूट की कटिंग करेंगे तो आपकी फिटिंग बहुत ही ज़्यादा जो है अच्छी आएगी। तो जी उम्मीद करती हूँ कि आज का वीडियो जो है वो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहेगा, क्योंकि बहुत लोग मुझे कमेंट करते हैं कि 36 ब्रेस्ट का बताएं, 24 का बताएं, 42 का बताएं। तो मैंने सोचा है कि एक एक साइज का मैं जो है आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। तो आज जो है मैं 40 प्लस वालों का, 40 से लेकर 40 प्लस जितनी भी है आप लोग, तो इस तरीके से आप लोग कर सकते हैं। तो जी उम्मीद करती हूँ कि आज का वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल होगा। हेल्पफुल हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और शेयर करिएगा। तो चलिए फिर हम लोग शुरू करते हैं। तो जी एक कुर्ती बनाने के लिए आपको करीबन ढाई मीटर कपड़े की ज़रूरत होती है। तो देखिए मैंने इस तरह से अपने फैब्रिक को खोल लिया है और अब मैं इसका सीधा और उल्टा साइड देखूंगी। तो ये वाला हमारा उल्टा साइड है, इसको हम ऊपर की साइड रखेंगे क्योंकि हम हमेशा उल्टे कपड़े पर मार्किंग करते हैं। तो देखिए इस तरह से हमने अपने कपड़े को खोल लेना है और उल्टा साइड हम ऊपर की तरफ रखेंगे और इस तरह से जो है हम उसको ऐसे डबल फोल्ड करेंगे। और जो हम इस तरह से डबल फोल्ड करते हैं वो हम किस तरह से करते हैं, देखिए मैंने इसको डबल फोल्ड कर लिया है, देख सकते हैं आप लोग। मैं आप लोगों को जो है खोल कर भी दिखा देती हूँ। ये देखिए इस तरह से मैंने इसको डबल फोल्ड कर लिया है। और जो मैंने इसका फोल्ड किया है, जितनी भी हमारी जो है बॉटम होता है हमारे सूट का, उससे हम दो या तीन इंच एक्स्ट्रा लेके चलते हैं। तो यहाँ पर जो मेरा बॉटम है वो है इलेवन इंच, तो मैंने यहाँ पर तीन इंच ऐड किया है और मैंने जो है चौदह इंच यहाँ पर जो है इस सूट को फोल्ड किया है। जितना भी आपका बॉटम है उससे आपने तीन इंच जो है एक्स्ट्रा फोल्ड करना है, क्योंकि हमें डेढ़ इंच का करीबन मार्जिन चाहिए होता है और फिर थोड़ी बहुत जो होती है हमारी किनारी होती है तो वो भी कटिंग में निकल जाती है। तो देखिए यहाँ पर मैंने फोर्टीन इंच का जो है इसे फोल्ड किया हुआ है इस तरह से। अब हमने क्या करना है, सबसे पहले हम सूट की लंबाई का निशान लगाते हैं। तो जो हमारे सूट की लंबाई है वो है यहाँ पर 40 इंच, 40 इंच, बट मैं यहाँ पर साढ़े चालीस पर निशान लगाऊंगी, 40.5 पर, क्योंकि हाफ इंच जो है हमारा ऊपर कंधी की सिलाई में जाएगा। तो देखिए आगे इंची टेप बढ़ाकर भी मैं इस साइड भी जो है 40.5 यानी कि साढ़े चालीस पर इस तरह से ऐसे निशान लगा दूंगी और इन दोनों निशानों को आपस में इस तरह से ऐसे मिला दूंगी। दोनों साइड से निशान लगाने से आपका निशान कभी भी टेढ़ा नहीं होता है। तो देखिए ये जो है हमारी लंबाई का निशान लग गया है। अब जो नीचे हम बॉटम फोल्ड करेंगे अपना, हम उसका निशान लगाएंगे सबसे पहले। तो देखिए बॉटम फोल्ड के लिए मैं यहाँ पर दो इंच पर इस तरह से निशान लगा रही हूँ, इस साइड से भी और इस साइड से भी। अब इन दोनों को भी मिला दूंगी। आप चाहे तो चौड़ा भी फोल्ड कर सकते हैं, वो आपकी मर्जी है। तो ये जो है हमारी फोल्डिंग का निशान हो गया है, ठीक है जी। अब हमने क्या करना है, अब जो है हम अपने शोल्डर का निशान लगाते हैं। तो शोल्डर का निशान हम इस तरह से लगाते हैं, जितना भी हमारा शोल्डर होता है उसको हम टू से डिवाइड करते हैं। तो जो हमारा शोल्डर है यहाँ पर वो है चौदह इंच, फोर्टीन इंच, तो उसको हम टू से डिवाइड करेंगे तो आएगा हमारा सेवन इंच। तो देखिए सेवन पर हम इस तरह से ऐसे निशान लगा लेंगे, चौड़ाई में भी, सॉरी लंबाई में भी और इस तरह से चौड़ाई में भी। जितनी भी हमारी जो है शोल्डर होता है उसका हम हाफ करते हैं और फिर उतने ही इंच का हम यहाँ पर बॉक्स बना लेते हैं। जैसे कि हमारा ये फोर्टीन था तो मैंने सेवन किया, टू से डिवाइड किया और देखिए मैंने इस तरह से ऐसे एक बॉक्स बना लिया।
और अब ये वाली जो लाइन है, इसको मैंने पूरा खींच लिया है क्योंकि यही वाली जो लाइन होती है हमारी, यही हमारी चेस्ट लाइन होती है, यहीं पर हम चेस्ट का निशान लगाते हैं, ठीक है जी। अब ऊपर से शोल्डर से नीचे जो है मैं वेस्ट लाइन का निशान लगाऊँगी कि हमने अपनी वेस्ट का निशान कहाँ लगाना है। तो अगर आप लोग हैवी हैं तो आप लोग फिफ्टीन इंच तक लगा सकते हैं, ठीक है ना। तो मैं यहाँ पर जो है साढ़े चौदह पर निशान लगा रही हूँ, मेरा चौदह इंच रह जाएगा। आप चाहें तो फिफ्टीन तक भी लगा सकते हैं अगर आप लोग और ज़्यादा हैवी हैं तो। चौदह से कम नहीं लगाना और पंद्रह से ज़्यादा नहीं लगाना। तो देखिए ये जो है हमारी वेस्ट लाइन आ चुकी है। अब हमने ऊपर से नीचे हमारी हिप लाइन का निशान लगाना है। तो जो हमारी हिप लाइन है वो मैं 21 इंच पर लगा रही हूँ, तो मैं साढ़े इक्कीस पर इस तरह से ऐसे निशान लगाऊँगी क्योंकि हाफ इंच हमारा ऊपर सिलाई में जाएगा और फिर हमारा जो, जो हमारा चाक फोल्ड, जो हमारा चाक खुलता है वो हमारा 21 इंच पर खुलेगा। तो देखिए दोनों तरफ से निशान लगाकर अब इन निशानों को भी मैं इस तरह से ऐसे मिला दूंगी। ये देखिए इस तरह से। अब ये हमारे सारे निशान लग गए हैं, देख सकते हैं आप लोग। ये हमारी चेस्ट लाइन है, ये हमारी वेस्ट लाइन है, ये हमारी हिप लाइन है और ये नीचे हमारा बॉटम। अब हम क्या करेंगे, इसके साइज़ के अकॉर्डिंग लगाएंगे निशान। तो जो हमारी चेस्ट होती है जितनी भी, उसको हम फोर से डिवाइड करते हैं। जैसे कि मेरी चेस्ट है यहाँ पर चालीस इंच, तो चालीस को अगर मैं चार से डिवाइड करूँगी तो आएगा हमारा दस इंच। तो देखिए मैं दस इंच पर इस तरह से ऐसे यहाँ पर निशान लगाऊंगी और अब डेढ़ इंच जो है मैं मार्जिन का ऐड कर दूंगी इस तरह से। अब बारी आती है हमारी वेस्ट की। तो वेस्ट को भी हम चार से डिवाइड करते हैं, तो हमारी वेस्ट है यहाँ पर थर्टी फोर इंच, चौंतीस इंच, तो उसको हम फोर से डिवाइड करेंगे तो आएगा हमारा एट पॉइंट फाइव इंच, यानी कि साढ़े आठ इंच। तो देखिए साढ़े आठ पर हम इस तरह से ऐसे निशान लगाएंगे और डेढ़ इंच मार्जिन का। अब जो हमारी हिप है वो भी हमारी जो है चालीस इंच है, तो चालीस को हम चार से डिवाइड करेंगे तो दस इंच आएगा, तो हमने दस पर निशान लगाना है। ये देखिए इस तरह से हम दस इंच पर निशान लगाएंगे और डेढ़ इंच हम मार्जिन का ऐड कर देंगे। अब हमने क्या करना है, बॉटम का निशान लगाना है। तो जो हमारा बॉटम था वो था हमारा बाईस इंच टोटल, लेकिन ये डबल फोल्ड है तो इसको हम दो से डिवाइड करते हैं तो आएगा हमारा ग्यारह इंच और डेढ़ इंच मैंने जो है मार्जिन का ले लिया है। अब ये मैंने एक लेग शेपर लिया है, इससे जो है मैं इसके निशान लगाऊंगी। पहले हम क्या करते थे, जो कम Breast size होता है उसमें हम इस तरह से ऐसे स्ट्रेट मिला देते हैं, लेकिन जो हैवी ब्रेस्ट वाले होते हैं उसमें हम स्ट्रेट नहीं मिलाते हैं। चेस्ट वाला जो हमारा निशान होता है उसको हम हल्का सा जो है कर्व में मिलाते हैं, राउंड में मिलाते हैं, क्योंकि जो हैवी ब्रेस्ट वाले होते हैं उनका इस तरह से शेप आता है राउंड में, तो अगर वो बिल्कुल स्ट्रेट सिलाई लगा लेते हैं तो फिर उनका फिटिंग अच्छा नहीं बैठता है। तो आपने क्या करना है, इस तरह से ऐसे कर्व वाला स्केल लेना है और इस तरह से आप जो है कर्व में निशान लगाएंगे। ये देखिए इस तरह से। आप चाहें तो आप उस तरह से भी लगा सकते हैं अगर आपके पास स्केल नहीं है तो। इस तरह से हमने जो है कर्व में निशान लगाना है, ये देखिए इस तरह से।
अगर इस तरह से आप लगाएँगे, बहुत अच्छी आपकी फिटिंग बैठेगी। ये आपको देखने में अभी हल्का सा कर्व लग रहा है, लेकिन जब मैं इसकी स्टिचिंग करूँगी तो मैं इसे बहुत अच्छे से गोलाई देके स्टिच करूँगी। अब देखिए, यहाँ पर से हमने इस निशान से हाफ़ इंच पर निशान लगाना है और इस निशान से भी हाफ़ इंच पर। और अब इस तरह से हमने इसको ऐसे मिलाना है। इस तरह से। और आप लोग देखेंगे यहाँ पर ये हाफ़ इंच निशान लगाने से यहाँ पर जो है हमारी गोलाई आ गई है, नोक नहीं आई है। अगर हम स्ट्रेट निशान मिलाते हैं तो हमारी यहाँ पर जो है नोक बन जाती है, तो हमने वो नोक नहीं बनानी है इसमें। और अब नीचे से जो है हम स्ट्रेट करके ही इस तरह से स्ट्रेट वाले स्केल से ही ऐसे ही निशान लगा देंगे, ऊपर हिप लाइन से लेकर नीचे बॉटम लाइन तक, फिटिंग वाले को फिटिंग वाले से और मार्जिन वाले को मार्जिन वाले से। तो जी हमारे सारे निशान जो है लग चुके हैं। अब हमारा अब हमारी आती है आर्म होल की बारी। तो जो हमारा फ्रंट साइड का आर्म होल होता है वो हल्का सा गहरा होता है बैक साइड वाले से। तो हमने क्या करना है फ्रंट साइड के आर्म होल के लिए, जो हमारी चेस्ट वाली लाइन है उसके अंदर हमने करीबन पौना इंच या हाफ इंच, ठीक है, पौना इंच या हाफ इंच पर आपने इस तरह से ऐसे निशान लगाना है। और अब ऊपर वाली लाइन से आपने इस तरह से ऐसे तिरछा एक निशान लगाना है इस तरह से। अब जो हमारी अंदर वाली लाइन आई है ना तिरछी वाली, उसके अकॉर्डिंग जो है हम यहाँ पर आर्म होल की शेप देंगे। ये देखिए इस तरह से। और जो शेप है हमारी उसको हमने अपने फिटिंग वाले निशान तक मिलाना है इस तरह से। अब जो हमारा नेक है वो है हमारा छः इंच का, तो ये डबल फोल्ड है तो हम तीन लेंगे क्योंकि ये खिलकर खुलकर फिर छः इंच हो जाएगा। तो देखिए तीन पर मैंने निशान लगाया। अब जो हमारी कंधी है वो थोड़ी सी झुकी हुई होती है, तो उसके लिए आप जो है हाफ इंच पर भी निशान लगा सकते हैं, पौना इंच पर भी। तो मैं यहाँ पर हाफ इंच पर ऐसे निशान लगाऊँगी और अब इसको भी इस तरह से ऐसे तिरछा कर कर मिला दूँगी। ये देखिए इस तरह से। तो जी ये हमारे जो है फ्रंट साइड की पूरी जो है ड्राफ्टिंग हो चुकी है और अब हम इसकी एज इट इज़ कटिंग कर देंगे। जैसे जैसे हमने इस पे निशान लगाए हैं वैसे वैसे ही हम इसकी कटिंग कर देंगे। कोई भी हमने मार्जिन वगैरह लेकर नहीं छोड़ना है क्योंकि हमने ऑलरेडी इसमें ऐड कर लिया है डेढ़ डेढ़ इंच का, इसलिए। और अब निशानों के अकॉर्डिंग जो है हमने इस तरह से ऐसे इसकी कटिंग कर देनी है। तो जी हमारे सूट की जो है फ्रंट साइड की कटिंग हो गई है और इस पर मैं एफ लिख दूंगी ताकि कोई कंफ्यूजन ना हो बाद में, ठीक है जी। तो ये हो गया हमारा फ्रंट साइड। अब इसी से जो है हम अपना बैक साइड कट करेंगे। तो जी देख सकते हैं आप लोग, बैक साइड कट करने के लिए अगेन मैंने अपने कपड़े को वैसे ही डबल फोल्ड में बिछा लिया है जैसे मैंने फ्रंट साइड के लिए बिछाया था। और अब जो हमने फ्रंट साइड कट करके रखा है उसको हमने इसके ऊपर इस तरह से ऐसे बिछाना है। बिल्कुल भी सिकुड़ा हुआ, कहीं से भी सिकुड़न नहीं होनी चाहिए, श्रिंक नहीं होनी चाहिए आपके कपड़े में, बिल्कुल अच्छे से आपने बिछाना है। ये देखिए इस तरह से। और अब हम बैक साइड के आर्म होल का निशान लगाएंगे। तो जो हमारे बैक साइड का आर्म होल होता है वो हाफ इंच एक्स्ट्रा होता है फ्रंट साइड वाले से। तो देखिए ये जो इसका कॉर्नर है यहाँ से हमने इंची टेप रखना है और जो हमारे फ्रंट साइड का आर्म होल है उससे हमने हाफ इंच एक्स्ट्रा पर इस तरह से ऐसे निशान लगाना है। और अब इस एक्स्ट्रा निशान के अकॉर्डिंग ही हम इसकी शेप दे देंगे जो हमारे सूट की फिटिंग वाली जो निशान है वहाँ तक। ये देखिए इस तरह से।
तो जी ये हमारे बैक साइड के आर्मोल का निशान लग गया है, देख सकते हैं आप लोग। आप चाहें तो पहले निशान लगा लें, उसके बाद कट करें, या फिर आप ऐसे भी सूट पर सूट रखकर भी, मतलब फ्रंट साइड पर बैक साइड पर फ्रंट साइड रखकर भी, जैसे मैं कटिंग कर रही हूँ इस तरह से कर सकते हैं। ये देखिए, और आर्म आर्म होल काटते हुए बहुत ज़्यादा ध्यान रखा करो कि कहीं फ्रंट साइड के बराबर ही ना कट जाए, क्योंकि कई बार ऐसी गलती हो जाती है। तो इस बात का आपने बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है कि आपका आर्म होल जो है वो एक्स्ट्रा ही काटें आप लोग, जो आपने एक्स्ट्रा निशान लगाया है उस तक। तो जी हमारे बैक साइड की भी कटिंग हो गई है, देख सकते हैं आप लोग। और अब जो ये हमारे निशान थे वेस्ट लाइन का, ये देखिए यहाँ पर मैं ऐसे कट लगा लूँगी और अब हिप लाइन पर भी और नीचे बॉटम पर भी ये निशान लगाने बहुत ज़रूरी होते हैं। सिलाई के वक्त ये हमें बहुत ज़्यादा काम आते हैं। तो ये निशान आपने लाजमी लगाने हैं, बिल्कुल भी नहीं छोड़ने हैं, ठीक है जी। तो जी देखिए हमने ये कट्स लगा लिए हैं और अब हमारी जो है सूट की पूरी जो है कटिंग हो गई है। अब हम इसकी स्लीव्स कट करेंगे। तो ये देखिए ये है जो, ये हमारा जो है स्लीव्स का कपड़ा है। तो इसको देखिए मैंने ऑलरेडी ऐसे डबल फोल्ड में किया हुआ है और उल्टा साइड हमारा ऊपर है, देख सकते हैं आप लोग। और अब इसको ही जो है मैं इस तरह से ऐसे फोर्थ फोल्ड कर दूंगी, क्योंकि मैं यहाँ पर दोनों स्लीव्स जो है एक साथ कट कर रही हूँ। तो हम इसको ऐसे चार तय में रखेंगे कपड़े को, ये देखिए इस तरह से। और अब हमने जो है अपनी स्लीव्स की लंबाई लेनी है। तो जो मेरी स्लीव्स की लंबाई है वो है यहाँ पर सत्रह इंच, बट मैं उन्नीस इंच ले रही हूँ, क्योंकि नीचे हमें फोल्डिंग के लिए भी चाहिए होगा और ऊपर हमें जो है सिलाई के मार्जिन के लिए भी कपड़ा चाहिए होगा। तो देखिए उन्नीस इंच पर जो है मैं इस तरह से ऐसे निशान लगा लूँगी स्लीव्स की लंबाई का, और अब इन दोनों निशानों को इस तरह से ऐसे मिला लूँगी। और अब इस कपड़े को ना कट कर कर मैं अलग कर दूंगी जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है, ताकि हमें स्लीव्स कट करने में कोई भी दिक्कत ना हो। तो जी ये हमारी जो है स्लीव्स की लंबाई है, आप लोग देख सकते हैं 19 इंच। तो डेढ़ इंच जो है हमारा नीचे बॉटम फोल्डिंग में जाएगा और हाफ इंच जो है हमारा ऊपर सिलाई में चला जाएगा, ठीक है जी। तो हमारा सत्रह इंच रह जाएगा। तो जी अब सबसे पहले मैं यहाँ पर डेढ़ इंच पर इस तरह से ऐसे निशान लगाऊंगी, नीचे बॉटम फोल्डिंग का जो हमारी स्लीव्स फोल्ड होगी नीचे से उसका निशान है ये, और इस तरह से मिला दूंगी। तो जी ये हमारे बॉटम फोल्डिंग का निशान हो गया। अब हमने क्या करना है, ऊपर से जिस तरफ से हमारी स्लीव्स ओपन होती है, ये देखिए ओपन होती है ना, वहाँ से हम हमेशा तीन इंच डाउन रखते हैं। ये देखिए इस तरह से हमने तीन इंच डाउन रखना है और इस साइड से भी आप तीन इंच पर इसी तरह से ऐसे निशान लगा लें और अब इस निशान को इस तरह से ऐसे मिला दें, ठीक है जी। अब जो आपका ये वाला निशान आया है ना, इस पर जो है आप अपने आर्म होल का निशान लगाइए। तो आर्म होल हम लोग नाप लेते हैं। तो देखिए जो हमारे फ्रंट साइड के सूट का आर्म होल होता है उसको हम पहले अलग करेंगे इस तरह से ऐसे, और अब इसको जो है मैं नापना शुरू करूंगी। तो देखिए इंची टेप हमने इस तरह से ऐसे रखना है और इस तरह से ऐसे घुमाते हुए हमने नापना है। तो आप लोग देखते हैं, देख सकते हैं फिटिंग की सिलाई तक जो है हमारा नौ इंच आ रहा है। हमारा जो आर्म होल है एग्जैक्ट वो है नौ इंच।
ठीक है? तो अब जो है हम अपने आर्म होल का निशान लगाएँगे। तो जो हमारा आर्म होल है वो आ रहा था हमारा नौ इंच। तो देखिए नौ इंच पर हम इस तरह से ऐसे निशान लगा लगा देंगे। और अब इस निशान से हमने ऊपर की तरफ़ ऐसे तिरछा निशान लगाना है। ये देखिए इस तरह से। इस तरह से हमने निशान लगा देना है। अब हमने क्या करना है, जो हमारा ये वाला निशान है तिरछा वाला, और ये जो आप डेढ़ इंच देख रहे हैं ये हमारा मार्जिन का हो जाएगा, सिलाई का मार्जिन हो जाएगा। ठीक है जी। अब जो आप ये लो, ये वाला जो हमारा तिरछा वाला निशान देख रहे हैं, इस वाले निशान को हमने नापना है। तो ये हमारा साढ़े नौ इंच आ रहा है। तो अब इसका हम आधा करेंगे तो आएगा हमारा करीबन सवा चार, और यहाँ पर हमने जो है हाफ़ इंच पर ऐसे निशान लगाना है ऊपर की साइड। और अब इस हाफ़ इंच के अकॉर्डिंग, हाफ़ इंच के निशान के अकॉर्डिंग इस तरह से हमने जो है आर्म होल की शेप दे देनी है, गोलाई दे देनी है। ये देखिए इस तरह से। और अब हम स्लीव्स की गोलाई का निशान लगाएँगे। तो जो हमारी स्लीव्स की गोलाई है वो है बारह इंच, तो ये डबल फोल्ड है तो हम छः पे निशान लगाएँगे इस तरह से, और डेढ़ इंच हमारा मार्जिन के लिए हो जाएगा। तो देखिए हम पूरा अपनी नीचे स्लीव्स तक इस तरह से ही जो है निशान लगा देंगे। और अब फिटिंग वाले निशान को हमने फिटिंग वाले निशान से इस तरह से ऐसे मिला देना है, और मार्जिन वाले निशान को मार्जिन वाले निशान से, ये देखिए इस तरह से। और अब जो हमारी गहराई कटती है हम उसका निशान लगाएँगे। तो देखिए ये वाला जो हमारा निशान है बीच वाला, और जो हमारा खुला वाला साइड है हमारी स्लीव्स का, उस साइड जो हमारा आधा बचता है हम उसका भी हाफ करते हैं। तो ये हमारा two point twenty five something था, तो ये हमारा, ये देखिए टू पॉइंट वन समथिंग आएगा, तो हमने इसका हाफ करना है। और यहाँ पर हमने हाफ इंच से कम पर ऐसे निशान लगाना है। और अब इस निशान के अकॉर्डिंग जो है हम नीचे की साइड से ऐसे गोलाई दे देंगे, ये देखिए इस तरह से। और अब इस वाले निशान को ऐसे एस की तरह हमने जो है शेप बनानी है ऊपर वाले निशान तक मिलाकर, ये देखिए इस तरह से। इस तरह से जो है हमने एक एस की तरह ऐसे हमने एक शेप दे देनी है। ठीक है जी, उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को समझ आ रहा होगा। इस तरह से हमने शेप दे देनी है। अब जो है हम इसकी कटिंग करेंगे। तो सबसे पहले कटिंग करते वक्त ध्यान रखना है कि ऊपर वाली जो है शेप को आपने काटना है सबसे पहले। तो देखिए इस तरह से जो है हम ऊपर वाली शेप के अकॉर्डिंग इस तरह से अपनी स्लीव्स को कट कर देंगे। ये नीचे से भी थोड़ा सा एक्स्ट्रा हो रहा था तो मैं इसको कट कर कर ऐसे निकाल दूंगी। और अब हम इसकी कटिंग कर देंगे। तो जी हमारी स्लीव्स की कटिंग हो गई है, देख सकते हैं आप लोग। अब हमने क्या करना है, अब हम इसके सेंटर का निशान लगाएंगे। तो देखिए यहाँ पर से हमने एक कट लगा देना है ताकि हमें इसका मिड पॉइंट मिल जाए। और अब हम इसको ऐसे घुमा लेंगे और इस तरह से हम अपनी स्लीव्स को खोल कर बिछाएंगे। और जो ये हमने एस वाला निशान लगाया था ना, ये हमारे जो है फ्रंट साइड की गहराई होती है और ये बहुत ज़रूरी होती है स्लीव्स में, वरना यहाँ पर आपके फूला फूला रहता है स्लीव्स के पास, ब्रेस्ट के पास। तो ये आपने गहराई ज़रूर देनी है। तो देखिए उसको हम इस तरह से ऐसे कट कर कर निकाल देंगे। तो जी देख सकते हैं आप लोग कि कितनी ईजिली जो है हमारी स्लीव्स की कटिंग हो गई है और बहुत ही अच्छी जो है ऐसी स्लीव्स की फिटिंग आती है। आप लोग काट के देखिएगा।
बहुत अच्छे से जो है फिटिंग आती है। तो जी ये है हमारी स्लीव्स, ये है हमारा सूट की कटिंग और यही था मेरा आज का वीडियो। उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को अच्छे से समझ आया होगा और आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहा होगा। तो गाइज़ ये तो था हमारा 40 और 40 से प्लस बालों की कटिंग हम किस तरह से करते हैं। ऐसे ही मैं एक एक करके एक एक साइज़ के आ, मतलब अकॉर्डिंग जो है वीडियो शेयर करूंगी आप लोगों के साथ। तो जी उम्मीद करती हूँ वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और शेयर करिएगा। और हाँ, मेरे दूसरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा, उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।